वंदे मातरम। मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy. आज हम लोग बात करने वाले class 12th का जो फाइनल एग्जाम है बोर्ड का 17 मार्च को, उसके लिए लेके आए हम लोग यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इसमें हम लोग बात करने वाले हैं Macroeconomics का जो लास्ट चैप्टर है, चैप्टर नंबर 12, जिसका नाम है Balance of Payment. तो Balance of Payment जो है बिल्कुल प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन पे चलेगा, मतलब आपको कॉन्सेप्ट जो है बिल्कुल क्लियर करके रखने होंगे, तभी जाके हमारे जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है बेहतरीन तरीके से बन जाएंगे। तो बेहतरीन तरीके से बनने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा भैया, तो बहुत तेजी से अपने क्या करना पड़ेगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को समझना पड़ेगा और उसके आंसर्स बताने पड़ेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही आ गया हमारा, balance of payment is measured as. Balance of payment को हम लोग कैसे मेजर यहां पे कर सकते हैं पूछा गया है। Difference between visible items of the export and import, difference between invisible item of export and import, difference between the internal and the external flow of gold, and difference between the all receipts of the foreign exchange and the payment of the foreign exchange. तो Balance of Payment मतलब पेमेंट की बात करी गई है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ बात करी गई, तो ये तीनों तो गलत हो रहा है यहाँ पे, और जो हमारा आखिरी है वो ऑप्शन बिल्कुल सही है, आंसर नंबर डी है हमारा आंसर फर्स्ट क्वेश्चन का। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ। Balance of trade me measured by, measured मतलब कैसे उसको नापा जाता है। Difference between the import and export of goods, difference between import and export of services, difference between import and export of capital, difference between all export and import. हमें पता है बैलेंस ऑफ ट्रेड का मतलब होता है exchange of goods not services, ठीक है। तो इसके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों यहाँ पे, तो आंसर होगा भैया सेकंड, ठीक है, सेकंड का ए, सेकंड का क्या हो जाएगा भैया A, difference between the import and the exports of goods. चलिए आगे बढ़ते हैं। In which of the following categories are the transaction of the balance of trade recorded. Balance of trade के जो ट्रांजैक्शन होते हैं वह कहां लिखे जाते हैं, विजिबल में, इनविजिबल में, कैपिटल में, या तो हम लोग यहां पे बात करें ऑल ऑफ these. तो हमें पता है बैलेंस ऑफ ट्रेड में गुड्स होते हैं और गुड्स हमेशा विजिबल ट्रांजैक्शंस में आते हैं, तो इसमें क्या आएगा भैया, visible items is the correct answer. Current account record transactions relating to, current account में कौन से ट्रांजैक्शन यहाँ पे आते हैं हम लोग को ये बताना है। Export and import of goods, non factor and factor income, current transfers या ऑल ऑफ these. तो भैया ये सारे ही ट्रांजैक्शन जो है किसके दिए गए हैं आपको, करंट अकाउंट के दिए गए। तो आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे आंसर होगा आपको all of this is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं, which of the following item relate to to BOP on the capital account. Capital account में बीओपी से रिलेटेड कौन कौन सी बातें यहाँ करी गई है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट, लोन्स, एनआरआई रेमिटेंसेस और यहाँ बोला ऑल ऑफ these. तो ये सारी ही बातें जो है कैपिटल अकाउंट में आती है भैया Balance of Payment के टाइम पे। तो all of this is the correct answer. चलिए आगे बढ़ेंगे इसी के साथ हम लोग। आगे बोलता है भाई which of the following are not included in the balance of trade. कौन सी चीज है जो बैलेंस ऑफ ट्रेड में इंक्लूड नहीं की जाती है? Payment of interest and dividend, expenditure by the tourist, borrowing from the rest of the world, या यहाँ पे पूछा जाता है भैया ऑल ऑफ these. तो यहाँ पे ये सारी ही चीजें यहाँ पे नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे भैया ये सारी चीजें नहीं आने वाली है, कहां पे? बैलेंस ऑफ ट्रेड में नहीं आने वाली। तो आंसर क्या होगा sir ji? All of these जो है ये आंसर होगा इसका। ओके, आगे बढ़ते हैं। If the value of visible export exceeds the value of visible import, the balance relates to, ये बैलेंस क्या कहलाएगा? Current account of BOP, capital account of BOP, balance of trade और नन ऑफ these. ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग भैया यहाँ पे? बैलेंस ऑफ ट्रेड। क्या बोलेंगे भैया? बैलेंस ऑफ ट्रेड। क्यों? क्योंकि लेन देन जो है एक्सपोर्ट इंपोर्ट का गुड्स में वो सब किसमें आता है? बैलेंस ऑफ ट्रेड में आता है। किसमें आता है sir ji? Balance of trade में आता है। चलिए आगे बात करते हैं। यूनिलैटरल ट्रांसफर का मतलब होता है एक तरफ ट्रांसफर करना, मतलब उम्मीद नहीं है कि कुछ वापस आएगा, तो इसको बोलते हैं वन साइडेड पेमेंट। क्या बोल सकते हैं? One sided payment, one sided gift is known as unilateral transfer. क्या कहलाएगा दोस्तों ये? Unilateral transfer. Surplus in BOP when, BOP में सरप्लस है भाई, कब होगा ये ऐसा? तो सरप्लस इन बीओपी जब हमारे पास ज्यादा आएगा और हमें कम देना पड़े तो कैसा होगा? रिसिप्ट ज्यादा होगा, पेमेंट कम होगी, तभी क्या होगा भैया? सरप्लस होगा। किसमें? बीओपी में। किसमें होगा? बीओपी में। Okay, balance of payment is in disequilibrium when, कब होगी ये कंडीशन हम लोगों से पूछ रहा है। ठीक है, तो current account balance plus capital account balance is not equal to zero. The current account और कैपिटल किसके बराबर नहीं है? जीरो के बराबर नहीं है। करंट अकाउंट और capital account is some positive number या कुछ पॉजिटिव नंबर्स में रहे। Current account balance and capital account balance is some negative number, मतलब पॉजिटिव हो नेगेटिव हो या नॉट इक्वल टू जीरो हो। तो यहाँ पे तीनों बातें जो है डिसइक्विलिब्रियम की कही गई है और ये डिसइक्विलिब्रियम का मतलब होता है दोनों का बराबर ना होना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Disequilibrium in balance of payment leads to, क्या कहलाता है यहाँ पे? Increases in the official reserve with the RBI और decreases in the official reserve, दोनों ही है भैया डिसइक्विलिब्रियम का मतलब यहाँ पे, मतलब both A and B is the correct answer, both A and B is the correct answer. चलिए आगे बात करते हैं। Autonomous items are related to those transaction which, कैसे पता करोगे भैया Autonomous आइटम्स? ठीक है, are determined by the motive of profit. बिल्कुल Autonomous आइटम इसीलिए किए जाते हैं ताकि आप प्रॉफिट क्या कर सको, अचीव कर सको। Are not concern with the equilibrium status of the, बिल्कुल सही बात है कि ये कनेक्ट कंसर्न नहीं होता कभी भी equilibrium status of the BOP से। तो मतलब answer is both A and B are correct answer. Okay, चलिए आगे बात करते हैं। Accommodating items are those items of BOP which, किससे रिलेट करना है भैया इसको हम लोग, are not determined by consideration of profit, are conditioned by the positive और negative BOP status led to the increase or decrease in the official reserve with the RBI और all of these. तो भैया इसका आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? All of these is the correct answer of the accommodating items. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Cause of BOP imbalance relates to, कौन सा कारण है बीओपी के इंबैलेंसेस का? Autonomous आइटम्स है या अकोमोडेटिंग आइटम्स है, बोथ ए एंड बी है, या तो हम लोग बात करें नीदर ए नॉर बी है। कॉज ऑफ बीओपी इंबैलेंस का जो कारण है वो है Autonomous आइटम्स। ठीक है, क्या है? Autonomous आइटम। इसके कारण फिर हम लोग को रिकवर करना पड़ता है एकोमोडेटिंग आइटम से। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। Balance of trade is a part of, balance of trade किसका पार्ट होता है? करंट अकाउंट बीओपी का, कैपिटल अकाउंट बीओपी का, ऑफिशियल रिजर्व अकाउंट का या नन ऑफ दीज का। तो हमें पता है बैलेंस ऑफ ट्रेड जो है वो साल भर के ट्रांजैक्शंस का रहता है, इसलिए करंट अकाउंट बीओपी का पार्ट होता है हमेशा बैलेंस ऑफ ट्रेड। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 बोलता है invisible balance refers to, invisible balance क्या कहलाता है? Export minus import, trade balance plus balance of non factor services, balance of non factor services plus balance of income plus balance of transfers, या export minus import plus balance of factor services. ठीक है, तो इनविजिबल बैलेंसेस की बात करी गई है यहाँ पे, तो हम लोगों को लेना पड़ेगा यहाँ पे एक्सपोर्ट में से इंपोर्ट को हटा दो, अब जो बचा, ठीक है, इसको हम लोग नेट एक्सपोर्ट बोल सकते हैं, plus balance of the factor services को करेंगे तो इनविजिबल बैलेंस आ जाएगा। क्या आ जाएगा? इनविजिबल बैलेंसेस आ जाएगा। ठीक है, बट इसमें एक चीज गायब है, क्या है? तो इसको हम लोगों को लेना पड़ेगा क्या भैया, non factor services plus balance of income plus balance of transfer. ठीक है, नेट एक्सपोर्ट्स यहाँ पे कंसीडर हम लोग नहीं कर रहे हैं। तो इनविजिबल किससे आएगा भैया? Balance of non factor services से, बैलेंस ऑफ इनकम और बैलेंस ऑफ ट्रांसफर से। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 17 पे हम लोग आते हैं भैया। क्वेश्चन नंबर 17 क्या कहता है भैया? बोलता है when balance of payment balances, क्या करती है ये balances? Current account plus capital account is equal to zero, official reserve account is a part of current account, या official reserve account is a part of the capital account, या बोथ ए एंड सी। तो यहाँ पे भैया बोल रहा है current account plus capital account equals to zero हो जाए तब ये balance of payment बैलेंस होगा, या official reserve account is a part of capital account, बिल्कुल सही है। तो ए और सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बात करेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 में जाते हैं हम लोग। तो 18 में क्या बोलता है भैया? Export is equals to 1000, import is equals to 1650, balance of trade show क्या करेगा भैया? तो हम लोगों को पता है बीओटी का फॉर्मूला क्या होता है, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। ओके, तो एक्सपोर्ट की वैल्यू 1000 दी गई है, इंपोर्ट की वैल्यू 1650 दी गई है, तो डिफरेंस कितना बच गया भैया? 650। कितना बच गया? 650। मगर सरप्लस है कि डेफिसिट है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा डेफिसिट। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा भैया 18 का? माइनस 650 लाख। ओके, चलिए ये आंसर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। If balance of trade is minus 600 and value of export is six five hundred crore, then the value of imports is, ठीक है, तो हमें फॉर्मूला पता है BOT is equals to होता है एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। ठीक है, चलिए BOT की वैल्यू दी गई है कितनी भैया? माइनस सिक्स हंड्रेड। एक्सपोर्ट हमें दिया हुआ है कितना? 500, और इंपोर्ट हमें निकालने को दिया है। ठीक है, चलिए तो माइनस सिक्स हंड्रेड को हम लोग उधर ले जाते हैं और इंपोर्ट को हम लोग यहाँ ले आते हैं, तो इंपोर्ट वहां से नेगेटिव यहाँ पे हो जाएगा पॉजिटिव, और 500 प्लस 600 हो जाएगा तो ये हो जाएगा 1100। तो 1100 जो है हमारी वैल्यू बच जाएगी काहे की भैया, किसकी बच जाएगी वैल्यू? इंपोर्ट्स की वैल्यू बच जाएगी, है ना, इंपोर्ट ही निकालना है तो, तो आंसर क्या होगा हमारा 1100। क्या होगा? 1100 crore. Okay, If balance of trade showing a deficit of 200 crore, then the value of import is 900. Then the value of exports would be, would be क्या हो गया भैया? डेफिसिट हो गया यहाँ पे balance of balance of trade में कितने का? 200 करोड़ का। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हम लोग ये 200 दिया हुआ है, एक्सपोर्ट कितना दिया भैया निकालने को बोलते हैं, और जो इंपोर्ट है वो ऑलरेडी 900 दिया हुआ है, ठीक है। तो अब क्या करें भैया, एक तो हम इधर ले आए इसको, ठीक है ना, तो इसको हम लोग इधर ले आते हैं, क्या हो जाएगा ये एक्सपोर्ट इधर आएगा तो ये नेगेटिव हो जाएगा भैया, ये माइनस नाइन हंड्रेड है प्लस टू हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा भैया सेवन हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ एक्सपोर्ट नेगेटिव है, नेगेटिव से नेगेटिव काट देते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है। तो एक्सपोर्ट की वैल्यू कितनी बच गई दोस्तों, 700 वैल्यू बच गई। कितनी बच गई, 700 वैल्यू। तो आंसर क्या होगा दोस्तों इसका, 700। क्या होगा भैया, 700 इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे खत्म होता है। ऐसे ही और वीडियोस के लिए और शानदार और जानदार जानकारी के लिए मेरे साथ बने रहना है। इसके लिए करना है एक छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है। Thanks for watching all.